Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं बुद्धि के प्रकार टाइप्स ऑफ intelligence के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, मैं वही चीज़ बता रही हूँ जो आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है, फालतू का लंबा चौड़ा नहीं खींच रही हूँ। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो नेक्स्ट टाइम मैं वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। यदि आप सिलेबस के according TGT, PGT, KVS, NVS, physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज आपको चैनल की Playlist में मिल जाएंगे। आप उन सब वीडियो को वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, प्रीवियस ईयर्स के जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं प्रत्येक टॉपिक से, उसका एक अलग सीरीज चल रहा है, तो कंटिन्यू आप उस सीरीज को अटेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं बुद्धि के प्रकार कौन-कौन से हैं। दोस्तों, जैसा कि आपकी एलटी ग्रेड के सिलेबस में जितना है वो सब पॉइंट मैं आपको कवर करने की कोशिश कर रही हूँ। तो थॉर्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं। थॉर्नडाइक ने बुद्धि के कितने प्रकार बताए हैं? तीन प्रकार। कौन-कौन से? उन्होंने बताया है सामाजिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि। सामाजिक बुद्धि में उन्होंने बताया है कि इसकी विशेषताएं क्या है सामाजिक बुद्धि की, कि इसमें सामान्य मानसिक क्षमता जिसके आधार पर अन्य व्यक्तियों के व्यवहार कुशलता तथा उन्हें ठीक ढंग से समझा जाता है। जिसके पास सामाजिक बुद्धि होता है उनके सामाजिक संबंध तथा समाज में इज्जत बहुत अच्छी होती है। जैसे कि हर एक परिस्थितियों में वो ऑब्जर्व कर लेते हैं, संतुलन बना लेते हैं, सामंजस्य बैठा लेते हैं। जैसे कि एक सफल नेता होता है, इस प्रकार की बुद्धि वाला व्यक्ति एक सफल नेता बन सकता है, इसका एग्जाम्पल है। दूसरा प्रकार है अमूर्त बुद्धि, अबस्ट्रैक्ट इंटेलिजेंट। इसका विशेषता है कि ऐसी मानसिक क्षमता जिसके आधार पर व्यक्ति शाब्दिक यानी वर्बल तथा गणितीय संकेतों एवं चिन्हों को आसानी से समझ जाता है, एक अमूर्त बुद्धि कहलाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए एक सफल कलाकार हो गया, पेंटर, गणितज्ञ, इसमें अमूर्त बुद्धि होता है, गहराई से चिंतन करते हैं। तीसरा वो, तीसरा प्रकार है मूर्त बुद्धि।
इस बुद्धि की विशेषता है कि ऐसी मानसिक क्षमता जिसके आधार पर व्यक्ति ठोस वस्तुओं के महत्व को समझता है तथा उनका उपयोग भिन्न भिन्न परिस्थितियों में करता है। इस प्रकार का व्यक्तित्व वाला व्यक्ति एक सफल व्यापारी होता है। तो दोस्तों ये था बुद्धि के प्रकार। थॉर्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए, सामाजिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि। तीनों की विशेषताएं क्या है, कौन उस विशेषता के कौन व्यक्ति हो सकता है, इसके बारे में मैंने बताया। अब बात करती हूँ बुद्धि के सिद्धांत कौन कौन से हैं, उसके बारे में पूरी डिटेल में बात नहीं करूंगी दोस्तों, क्योंकि बुद्धि के सिद्धांत से बस यही पूछता है कि सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया, तो मैं बस उसी के बारे में बता रही हूँ। तो बुद्धि के सिद्धांत को तीन भागों में बांटा गया है, बहुकारक सिद्धांत यानी द मल्टी फैक्टर थ्योरी, दूसरा द्विकारक सिद्धांत द टू फैक्टर थ्योरी, तीसरा सामूहिक कारक सिद्धांत द ग्रुप फैक्टर थ्योरी. बहुकारक सिद्धांत द मल्टी फैक्टर थ्योरी के अंतर्गत इसके प्रतिपादक हैं थॉर्नडाइक। इसे व्यक्तिपरक सिद्धांत भी, ऑटोमिस्टिक थ्योरी भी कहा जाता है। एंड द्विकारक सिद्धांत द टू फैक्टर थ्योरी के प्रतिपादक सी स्पियर्समैन हैं। एंड सामूहिक कारक सिद्धांत द ग्रुप फैक्टर थ्योरी के प्रतिपादक एल एल थर्स्टोन हैं। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में बुद्धि परीक्षण के कितने रूप हैं, जिसमें से सबसे पहले बुद्धि परीक्षण किसने किया, आईक्यू क्या होता है, इस सब के बारे में बताऊंगी जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वही। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। दोस्तों कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियो ला सकूं। तो दोस्तों चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।